नमस्कार, ओम शांति। मैं आज आप लोग के बीच सिक्स क्लास के इंग्लिश का दूसरा चैप्टर, पाठ का नाम है the boy who lost his appetite, अर्थात वह लड़का जिसने अपनी भूख खो दी का भावार्थ लेकर आया हूँ। बहुत ही अच्छी कहानी है ये। तो हम लोग वर्ड मीनिंग के साथ साथ आगे बढ़ेंगे। तो पहले हम लोग वार्मर जानते हैं, फिर पाठ के भाव को विस्तार से समझेंगे। तो शुरू करते हैं। What food do you find tasty? आपको कौन सा खाना स्वादिष्ट लगता है? If you are told to sit at home and enjoy yourself tasty food without any activity, would you enjoy it? यदि आपको घर पर बैठने के लिए कहा जाता है और बिना काम किए हुए भोजन का आनंद लेने के लिए कहा जाता है, वुड क्या आप इसका आनंद लेंगे? गिव रीजंस, ये मिसप्रिंट हो गया है, कारण बताइए, कारण दे। तो यहाँ तक के शब्दार्थ को देख ले। लॉस्ट मीन्स खो दिया, एपेटाइट मीन्स भूख, टेस्टी मीन्स स्वादिष्ट, इंजॉय मीन्स आनंद लेना, मजा लेना, योरसेल्फ मीन्स खुद से, एक्टिविटी मीन्स क्रियाकलाप या कार्य। आगे चलते हैं। Sam was a rich young man. Sam एक अमीर युवा व्यक्ति था। When his father passed away early, he became the owner of all his father had. जब उसके पिताजी शीघ्र ही गुजर गए, तब वे अपने पिताजी के सारी चीज़ों का मालिक बन गए। He now started living a luxurious life. अब उन्होंने शानो शौकत भरा जिंदगी जीना शुरू कर दिया। He ate rich food and lay in bed all day. वह समृद्ध भोजन या मीठे मीठे पकवान खाते थे और दिन भर बिछावन में पड़े रहते थे। As a result he did not find any food tasty, जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें कोई भी भोजन स्वादिष्ट नहीं लगता था। मंथ्स पास्ट, महीनों बीत गए। One day in spite of laziness he agreed to take part in a hunt. एक दिन आलस के बावजूद वे शिकार में हिस्सा लेने के लिए सहमत हो गए। He was not used to riding fast, so he found himself lagging behind other friends. वे घोड़े की सवारी तेजी से नहीं जानते थे, इसलिए उन्होंने अपने आप को अन्य दोस्तों से पीछे महसूस किया। He got lost and wandered away in the woods. वे खो गए और जंगल में भटक गए। अब यहाँ तक के शब्दार्थ को हम लोग देख ले जो कठिन शब्द आए हैं। रिच मीन्स अमीर, यंग मैन मीन्स नौजवान व्यक्ति या युवा व्यक्ति, पास्ट अवे मीन्स गुजर गए, मर गए, अर्ली मीन्स जल्दी से, ऑनर मीन्स मालिक, स्टार्टेड मीन्स शुरू किया, लग्जरियस मीन्स शान शौकत भरा, रिच फूड मीन्स समृद्ध भोजन या मीठे मीठे पकवान, ले मीन्स परा होना, ऑल डे मीन्स दिन भर, एज अ रिजल्ट मीन्स परिणाम स्वरूप, फाइंड मीन्स लगना, पता होना, टेस्टी मीन्स स्वादिष्ट, पास्ट मीन्स बीत गया, इन स्पाइट ऑफ मीन्स बावजूद, लेजीनेस मीन्स आलस, एग्रीड मीन्स सहमत हुआ, टेक पार्ट मीन्स हिस्सा लेना, हंट मीन्स शिकार, राइडिंग मीन्स सवारी करना, फास्ट मीन्स तेज, फाउंड मीन्स पाया, लगा, लैगिंग मीन्स छूट जाना, बिहाइंड मीन्स पीछे, गॉट लॉस्ट मीन्स खो गया, वांडर्ड मीन्स भटक गया, भटकना, भटक गया।
वुड्स मीन्स जंगल। आगे चलते हैं। Six to seven hours passed with him roaming around like this. इस प्रकार से जंगल में भटकते हुए उसे छः से सात घंटा बीत गया। He felt tired and hungry. उसने थकान और भूख महसूस की। इसके शब्दों को भी देख ले, फिर आगे बढ़ते हैं। रोमिंग मीन्स निरुद्देश्य भटकना, अराउंड मीन्स आसपास चारों ओर, टायर्ड मीन्स थका हुआ, हंग्री मीन्स भूखा। Suddenly he saw a peasant's hut. अचानक उसने एक किसान की झोपड़ी देखा। He rode up to it and asked for a little food. वह उसके पास गया और खाने के लिए कुछ भोजन मांगा। सडनली मीन्स अचानक, पीजेंट्स मीन्स किसान का, हट मीन्स झोपड़ी, रोड अप मीन्स आगे बढ़ा, लिटिल फूड मीन्स थोड़ा, लिटिल मीन्स थोड़ा, कुछ, फूड मीन्स भोजन। I am a poor man, मैं एक गरीब आदमी हूँ। I have only roti and dal sir. श्रीमान मेरे पास केवल रोटी और दाल है। सेड द पीजेंट, उस किसान ने कहा। But you are most welcome to have this, लेकिन इन सभी चीज़ों के साथ आपका बहुत बहुत स्वागत है। The young man was very hungry and he really loved the food. वह नौजवान व्यक्ति बहुत भूखा था और वास्तव में उसे उस भोजन से बहुत प्यार था। He liked it more than all the rich food he had been eating earlier. उसने पहले जितने भी मीठे मीठे भोजन खाए थे उस सबसे वह ज़्यादा अच्छा लगता था। He thanked the peasant who also gave him directions back to his home. उसने उस किसान को धन्यवाद भी दिया जिसने उन्हें घर वापस जाने के लिए दिशा निर्देश कर दिया। He got back to return home and rested. वह वापस घर चला आया और आराम किया। He went back to his rich food and lazy ways. वह फिर से मीठे मीठे भोजन करने लगे और आलस की तरह समय बिताने लगे। The food was again tasteless. भोजन फिर से बेस्वाद हो गया। He wondered why the simple dal roti tasted so nice. उसने गंभीरतापूर्वक सोचा, यहाँ पर है वंडर्ड, एक होता है वांडर्ड, तो इस माने होता है आश्चर्यजनक तरीके से या गंभीरतापूर्वक, आ एक होता है W A N D E R E D, तो निरुद्देश्य भटकना, जो हम लोग पहले देखे हैं। तो he wondered why the simple dal roti tasted so nice. उसने गंभीरतापूर्वक सोचा, उससे आश्चर्य हुआ कि साधारण दाल रोटी इतना स्वादिष्ट क्यों था। और इस प्रकार से इस पाठ का भाव पूरा होता है। अब हम लोग आगे चलते हैं इसके प्रश्न उत्तर की ओर। अगला प्रश्न है, कहता है कंप्रीहेंशन, समझ, आपने क्या समझा, अपनी समझ के आधार पर कहता है थिंक एंड टेल, सोचिए और जवाब दीजिए। कहिए Answer the following, निम्नलिखित का जवाब दे। Why did Sham lag behind other friends? Sham अपने दूसरे दोस्तों से क्यों पीछे छूट गया? तो इसका जवाब है यहाँ, Sham did not use to ride fast so he lag behind other friends. Sham तेज गति से घोड़े की सवारी नहीं जानता था, इसीलिए वो अपने दूसरे दोस्तों से पीछे छूट गया। अगला प्रश्न है, What kind of life did he live after his father's death? अपने पिता की मृत्यु के बाद वह किस प्रकार का जीवन जीता था? तो he lived a luxurious life after his father's death. वह अपने पिता की मृत्यु के बाद शान शौकत भरा जीवन जीता था। ये प्रश्न हो गया। अब आगे चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है बी पॉइंट टू का थिंक एंड राइट, सोचिए और लिखिए, ट्रू और फॉल्स, सही और गलत।
Based on the story write true और false next to each sentence given below. आप अपने कहानी के आधार पर नीचे दिए गए वाक्यों के सामने सही और गलत लिखें। कहता है Sam was a young boy, Sam एक जवान लड़का था, तो वह बॉय नहीं था, यंग मैन था, तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। Sam lay in bed all day because he became sick. Sam दिन भर बिछावन में पड़ा रहता था क्योंकि वह बीमार हो गया था, तो नहीं, तो ये कथन गलत है, फॉल्स हो जाएगा। Sam rode very slowly, Sam बहुत धीमा घोड़े की सवारी करता था, यह ट्रू है, तभी तो वह पीछे छूट गया था, यह कथन ट्रू है हमारा। D, the peasant offered Sam roti and vegetables, किसान ने शाम को रोटी और सब्जी दिया, तो शाम को रोटी और दाल दिया था, तो यह कथन हमारा गलत हो गया, फॉल्स है। Sam was lost in the woods when he was returning home from the peasant's hut. Sam जंगल में खो गया जब वह किसान के घर से वापस आ रहा था अपने घर, तो यह कथन गलत है। अब हम लोग आगे चलते हैं। Tick the answers to each of the questions given below. कहता है नीचे दिए गए प्रश्नों, नीचे दिए गए जवाब में से जो सही है उसको टिक लगाइए। प्रश्न कहता है why did Sam find the food tasteless. Sam को भोजन स्वादहीन क्यों लगने लगा या क्यों लगता था? तो इसका जवाब होगा, वैसे सी ऑप्शन पर टिक लगा हुआ है, मैं अर्थ बता देता हूँ ताकि आपको भी समझने में सुविधा होगी। The food was prepared badly, भोजन को खराब तरीके से बनाया गया था। He felt sad for his father, उसे अपने पिताजी के मरने का दुख था। तीसरा ऑप्शन है he did not feel much hungry because he pass his day without any activity, उसे भूख नहीं लगती थी क्योंकि वह बिना कुछ किए हुए, बिना कोई काम किए हुए दिन काटता था। और चौथा ही वाज स्लीपिंग, वह सो रहा था। तो ये ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल सही है। Why did Sam like the dal and roti, Sam को दाल रोटी क्यों पसंद था? तो आंसर हम देखते हैं, it was cooked in a special way, क्योंकि उसे विशेष प्रकार से बनाया गया था। Sam had not eaten roti and dal for many years days, Sam ने कई दिनों से दाल रोटी नहीं खाया था। Shyam was tired and hungry. Shyam थकान और भूख महसूस कर रहा था। Shyam like the huts. Shyam को झोपड़ी पसंद था। तो इसका सही विकल्प होगा सी। अगला, Answer the following questions in not more than fifty words. निम्नलिखित प्रश्नों का जवाब पचास से अधिक शब्दों में नहीं होना चाहिए, अर्थात तीस, पैंतीस, चालीस, पचास से कम जो भी हो जाए। पहला प्रश्न कहता है, How did Shyam spend his life after his father died? Shyam अपने पिता की मृत्यु के बाद कैसा जीवन व्यतीत करता था? तो इसका जवाब है हमारे सामने, Shyam spent his life after his father death by eating rich food and lying in bed all day long, as well as spent a luxurious life. Shyam अपने पिता की मृत्यु के बाद मीठे मीठे पकवान खाकर दिन भर बेड में पड़े पड़े बिताते थे और साथ ही साथ शान शौकत भरा जिंदगी जीते थे। ये पहले प्रश्न का उत्तर हो गया। अब हमारा दूसरा प्रश्न है, What made Shyam lose his way in the woods? Shyam किस कारण से जंगल में खो गया? तो इसका जवाब है, Shyam did not know riding fast, so he lagged behind his friends. That made him lose his way in the woods. Shyam तेज गति से घोड़े की सवारी नहीं जानता था, इसलिए वो अपने दोस्तों से पीछे रह गया और उसी के कारण से वह जंगल में खो गया। अगला प्रश्न है, Who helped Shyam when he lost his way? How? जब श्याम रास्ते में खो गया, अपना रास्ता खो दिया, भटक गया, तो उसकी मदद किसने की और कैसे की? तो इसका जवाब है तीसरा का, When Shyam lost his way in the woods, जब श्याम जंगल में अपन खो गया, he saw a peasant's hut, उसने एक किसान की झोपड़ी देखा। Then went near to it, तब उसके पास गया, एंड आस्क्ड द वे, और उससे रास्ता पूछा।
The peasant gave him directions back to his home. किसान ने उसे घर वापस जाने का रास्ता बता दिया। In this way the peasant helped Sam when he lost his way. इस प्रकार से किसान ने जब अपना रास्ता खो दिया तो उसकी मदद की। अगला प्रश्न देखते हैं। What made the food tasty और tasteless for Sam? Give reasons for your answer. Sam के लिए वो कौन सी चीज़ें थी जो भोजन को स्वादिष्ट और स्वादहीन बनाता था? आप अपने जवाब के लिए कारण बताएँ। तो इसका जवाब है, when Sam feels hungry after doing something then simple dal and roti becomes tasty for him. जब शाम कुछ करने के बाद भूख महसूस करता है तब सिंपल दाल रोटी भी उसके लिए स्वादिष्ट हो जाता है। But when he does not do anything and have food, लेकिन जब वह कुछ नहीं करता है और तब भोजन करता है, then it becomes tasteless, तब वह उसके लिए स्वादहीन बन जाता है। इस प्रकार से हम लोगों ने इन चारों प्रश्न का जवाब देख लिया। अब आगे चलते हैं। अगला प्रश्न कहता है वोकाबुलरी शब्दार्थ। कहता है think of words related to luxurious and food. आप लग्जरियस और फूड, शानो शौकत और भोजन से संबंधित शब्दों के बारे में सोचिए। Now complete the web chart with those words, और उन शब्दों के साथ इस चार्ट को जो है आप कंप्लीट करिए, भरिए। जैसे किताब में दिया हुआ है लग्जरियस से जुड़ा हुआ शब्द है रिच, शान शौकत से जुड़ा हुआ शब्द रिच हो गया। उसी प्रकार दूसरा शब्द है लेजी, जो आदमी शान शौकत वाला होता है वह आलसी भी होता है। प्राउड अभिमानी हो जाता है। एक्सपेंसिव खर्चीला आदमी होता है। कंफर्ट आराम करने वाला होता है। हेल्दी और स्वास्थ्य भी उसका ठीक ठाक रहता है जब तक खाता पीता है। उसी प्रकार से फूड है से जुड़ा हुआ शब्द हंगरी है, टेस्टी फूड है, स्वादिष्ट भोजन। स्टेल, स्टेल माने होता है बासी फूड। उसी प्रकार से है डिलीशियस फूड, स्वादिष्ट भोजन। वेजिटेरियन फूड, शाकाहारी।
और हेल्दी फूड स्वस्थ भोजन। इस प्रकार से यह हेल्दी हमारा दोनों में काम कर गया, तो इसको हमने सजा दिया, आप इन्हें लिख ले। आगे चलते हैं। अगला है ग्रामर। ग्रामर मीन्स व्याकरण। कहता है कंजक्शंस। कंजक्शंस माने होता है समुच्चय बोधक अव्यय। अब पढ़ते हैं इसको, समझते हैं। Read the following sentences. Sentence, निम्नलिखित वाक्य को पढ़िए। He ate rich food and lay in bed all day. वह मीठे मीठे पकवान खाता था और दिन भर बिछावन में पड़ा रहता था। अब कहता है we can break this sentence into two sentences. हम लोग इस वाक्य को दो वाक्यों में विभक्त कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं। जैसे ही एट रिच फूड, यहाँ से लेके यहाँ तक का एक वाक्य बना दिया, वह अच्छा भोजन करता था। दूसरा है he lay in bed all day, फिर उसमें ही जोड़ करके यहाँ से एक वाक्य बना दिया, और वह दिन भर बिछावन में पड़ा रहता था। आगे देखते हैं we use and to join two or more words और ग्रुप ऑफ वर्ड्स। हम लोग एंड का इस्तेमाल दो या दो से अधिक शब्दों या शब्द समूहों को जोड़ने के लिए करते हैं। We also use but, when, because and और to join two or more words और ग्रुप्स ऑफ वर्ड्स। उसी प्रकार से हम लोग बट, when, but माने लेकिन, when means कब, because means क्योंकि, और माने या, इत्यादि का इस्तेमाल दो या दो से अधिक शब्दों या शब्द समूहों को जोड़ने के लिए कर सकते हैं या करते हैं। अब कहता है now break the following sentences into two sentences as shown in the example above. कहता है अब निम्नलिखित वाक्यों को दो वाक्यों में विभक्त करिए जैसा कि आपको ऊपर दिखाया गया है। तो जैसे ऊपर एक वाक्य को दो वाक्यों में बदला है, वैसे ही हमको नीचे दिए गए वाक्यों को दो वाक्य में बदलना है। आप खुद से कोशिश करिए। दो वाक्य में बदलने का ये तीन वाक्य है, और यदि नहीं बने तो आपकी सुविधा के लिए मैंने बना दिया है।
तीन सेंटेंस है, ये पहले का दो हिस्सा हमने कर दिया। He rode up to it, he asked for a little food, ये पहला सेंटेंस का दो हिस्सा हो गया। उसी प्रकार से I have only roti sir, I have only dal sir, दूसरे सेंटेंस का हो गया। He went back to his rich food, he went back to his lazy ways, और ये उसका हमारा एक सेंटेंस का दो हिस्सा हो गया, दो टुकड़ा दो वाक्यों में विभक्त कर दिया। आगे देखते हैं, कहता fill in the blanks with the words given in the box. Help box में दिए गए शब्द की मदद से जो खाली जगह दिया गया है इन वाक्यों में उसको भरना है। आप किताब देखें। बट माने किंतु, when means कब, because means क्योंकि, एंड मीन्स और, सो मीन्स इसलिए, और मीन्स या। तो यहाँ इसको भी खुद से पहले कोशिश करिए, वैसे मैंने भर दिया है। The boy opened his umbrella when it started raining. जब वर्षा होने लगी तब लड़का ने छाता खोला। Mukul and Aarti will bring the book to school. Mukul और आरती विद्यालय में किताब लाएगी। आगे देखते हैं। Rahim had high fever. Rahim को तेज बुखार थी। So he could not come to school. इसीलिए वह विद्यालय नहीं आ सका। तो यहाँ पर सो भरा जाएगा। अगला देखते हैं। Munna ran very fast. Munna बहुत तेज दौड़ा। But could not win the race. लेकिन वह रेस नहीं जीत सका। अगला, राम और Pawan went to see a film yesterday. Ram या पवन कल एक फिल्म देखने गया था। अगला है, यहाँ पर और भरा गया। अगला है, Lalit had high fever because he got wet in the rain. Lalit को जोरों की बुखार थी क्योंकि वह बारिश में भीग गया था। तो यहाँ because भरा गया। आगे चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न कहता है let us talk and write. अब हम लोग बात करें और लिखें। Discuss your daily routine in groups, also share your food habits with your friends. कहता है आपका डेली का जो रूटीन है उस पर अपने दोस्तों के बीच डिस्कस करें, चर्चा करें। Also share your food habits with your friends. इसके साथ साथ आपका जो खाने का आदत है उसको भी अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो ये तो दोस्तों के बीच बैठ कर के गप करना है, ये वर्ग में एक्टिविटी करना है। अगला कहता है E point one point two का, write six sentences about the food you like to eat and why you like it. आप उस भोजन के बारे में छः वाक्य लिखिए जिसको आप पसंद करते हैं और उसे खाना क्यों पसंद करते हैं, इसका भी कारण लिखना है। तो यहाँ पर खाली जगह दिया हुआ है, किताब देखिए खाली जगह है। यदि संभव है तो पहले खुद से लिखिए, नहीं तो मैंने लिख दिया है, यहाँ से मदद ले लीजिए। I like to eat kheer, मैं खीर खाना पसंद करता हूँ। It is made of rice, milk and sugar, यह दूध, चावल और चीनी का बना होता है। It is very tasty, यह बहुत स्वादिष्ट होता है। It is rich source of protein and carbohydrate. अब क्यों खीर खाते हैं? क्योंकि यह जो है प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट का अच्छा स्रोत है। It is easy for digest, यह पचाने में भी आसान होता है। It is offered to deities, इसे देवी देवताओं को भी चढ़ाया जाता है। यही सब कारण है, इसलिए मैं खीर को पसंद करता हूँ। तो ये हमने लिख दिया। अगला देखते हैं, कहता है ट्रांसलेशन, अनुवाद। Translate the following joke into your mother tongue Hindi. आप निम्नलिखित मजाक को अपनी मातृभाषा में अनुवादित करें, अनुवाद करें। A little bit of nonsense, छोटी सी बेवकूफ़ी, थोड़ी सी बेवकूफ़ी। अब इसका अर्थ मैं बोल देता हूँ, आप इसको कॉपी में लिख लीजिएगा। There was an old man with a beard, दाढ़ी वाला एक बुढ़ा आदमी था। Who said it is just as I feared, जो कहते थे कि जिस बात का मुझे डर था वही बात हो गया। Two owls and a hen, दो उल्लू और एक मुर्गी। Four larks and a wren, चार बगेरी, लार्क्स मीन्स बगेरी होता है, और एक फुदुकी। Have all built their nests in my beard, इन सबों ने मेरे दाढ़ी में घोंसला बना लिया है। और इस प्रकार से इसका मातृभाषा में अनुवाद भी हो गया। और हम लोग पाठ के अंत में आ चुके हैं। हमारा चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। आशा करता हूँ आपको यह पाठ अर्थ के साथ प्रश्न उत्तर सहित समझ में आ गया होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि प्रत्येक चैप्टर का इसी तरीके से शब्दार्थ, अर्थ और प्रश्न उत्तर आपको देखने को मिलेंगे। आपने इस वीडियो को देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपके साथ नए वीडियो में नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, ओम शांति।